हाँ भाई तो कैसे हो काफी बैस डोकर खतम भी हो गई मैं वीडियो अब ला रहा हूँ मैं वेट कर आता लोगों की थियोरी इस एलिकेशन का अब काफी इन्फोर्मेशन आच की है तो मेरा उपीनिय देना तो बनता है तो इस वीडियो में हम कृष्णा की उपर लगे एलिके कर देता हूं तो युनो क्रिशना की एपी फार फ्रॉम ओवर 29 अगस्त को रिलीज हुई जब से ही रिलीज हुई है तब ही से इसने रिकॉर्ड ब्रेक ने स्टार्ट कर दिये फॉस्ट क्रिशना का स्पॉटफाइ चार्ट्स रैंकिंग में हाइए 61 पोजिशन पर एंट्र प्रातना सौंग से सेकंड इस इस इपी ने अपने 5 डेज और 12 आर्ट में डिवाइन की पुन्यपाप अलबम का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया ओल एमिवे फैंस ने सिर्फ कुछ कुछ कृष्णा हेटर्स को इस बात से जलन होने लगी how he broke records लिरिकल रैप को सुनता ही कौन है उन्होंने allegation लगाया कि कृष्णा ने अपने EP के streams को बढ़ाने के लिए और डिवाइन के record को break करने के लिए fake words, fake streams, fake playlist का use किया है जो playlist ये है rap mixed by रेश्मा गुलाटी with 9,000 followers and rap on repeat by रेश्मा गुलाटी with 33,000 followers और भी 2-3 playlist थी जिन पर 8-10,000 followers थे currently सभी playlist से कृष्णा का song प्रातना हटाया जा चुका है कृष्णा की team की side से, hope you all understand की पूरी बसड़ क्या थी, अब कुछ facts रखते हैं आपके सामने उससे पहले कृष्णा की तरफ से क्या reply आया है, वो भी देख लेते है कृष्णा का इंसब पर ये कहना है कि उनका focus होता है track बनाने पर, ना कि playlisting करने पर जब उनको fake playlist का पता चला, तो उन्होंने अपनी team को immediately action लेने को कह दिया और भाई का ये भी कहना है कि बिना इन playlist के भी प्रातना काफी अच्छा perform कर रहा था, काफी अच्छे numbers हैं और आगे भाई कहते हैं कि मैं जब भी कोई track release करता हूँ, कोई project release करता हूँ, तो लोग उसमें कम या निकालना शुरू कर देते हैं या और कोई तरीके से गिराने की कोशिश करते हैं प्रातना मेरा one of the highest stream track है और ये 61st position पर debut किया था, जो इस song से पहले मेरे किसी song ने नहीं किया और ये मेरे fans or listeners के dedication को दिखाता है लास्ट में भाई ने ads related का है, कि ads को लेकर बहुत जादा गलत narrative है ads आपकी growth में help करती है और वहाँ पहुंचाती है जहां आप नहीं थे ads एक great tool है artist की growth और एक breaking artist के लिए अगर मेरी distribution team मेरे track का Spotify पर campaign चलाती है, promote करती है तो मैं उनके साथ हूँ they help me to grow and reach numbers, I hope मैंने सही explain किया है, कोई गलती है, तो sorry, let's go next point तो देखो allegations काफी सारी है, उनके counters भी है, like first कि ये सब boat streams है, तो पहली बात YouTube जितना easy नहीं है, boat ये fake streams यूज़ करना Spotify की policies बहुत सही है, इस fake real के मामले में, second इस सब में Krishna का वोई रोल नहीं होता, because वो एक artist है, एक label के undersigned है, उनका काम है tracks बनाना, ना कि खुद ही management बनकर playlisting कर बना Also क्या आपको fake streams के पैसे मिलते हैं, तो Google पर थोड़ा सा scroll करना, fake streams को लेकर आपको ये article मिल जाएगा, जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है, कि fake streams से artist को पैसे भी कम मिलते हैं, also गर fraud proof हो जाता है, तो artist बैन हो सकता है तो Krishna इतनी hype में है, तो अपने career को लेकर इतना बड़ा risk तो नहीं लेगे, और ये जोग भी playlist से हैं, उनने सिर्फ Krishna की management company ही नहीं, उन से पहले और भी कई artist ने use किया होगा अगर ऐसे ही चलता रहा, तो पर भी के एक artist एक्सपोज होगा, और ads कभी भी fake नहीं होती, इस बात को remember रखना वैसे कहीं ही Krishna के haters कहीं इस बात से तो फेंड नहीं हो रहे हैं, कि IHS Cypher पर बहुत ही खराब streams आये हैं, इतनी hype करने के बाद भी Also एक और allegation लगाया है एक YouTuber ने, कि सौंग पर streams fake हैं, because 3 million streams पर कम से कम 5k reels तो होने ही चाहिए थी, तो bro untitled track है Krishna का, जिस पर 15 million plus streams हैं, और reels सिर्फ 700 भी नहीं हैं तो क्या वो सब streams fake हैं, answer is hell no, because हर सौंग नहीं होता, जिन पर reels बनाई जासके, कमरिया मटकाई जासके, या फिर ट्रांजेशन वीडियो भी बनाई जासके, ऐसा नहीं होता उपर से वो आर्टिस इंडिया के लिरिकल रैप को represent कर रहा है, और best लिरिकल रैपर है सीन खा, काफी allegations के अंसर आपको मिल गए होगे, और ये बात भी किसी दिन प्रूफ होई जाएगी, कि ये सब एक plan के तहट हो रहा था, एक आर्टिस को defame करने के लिए, सीधी बात तो ये है कि आर्टिस वस इस आर्टिस रहने दो, आपस में डिबेट करो कि ये best है, ये best है, बट रैप और हिप आप में politics मत लाओ, विकोज अगर politics आती है, तो रैपर्स के ऐसे से काले कारणा में सामने आएंगे, पुराने pages खुलेंगे, जो वो आर्टिस भी नहीं चाहता कि ये pages सब के सामने आएं, music को music तक रहने तो जादा ठीक रहेगा, haters or fans दोनों के लिए ये बात है, और कुछ quick answers के भी जवाब देना चाहूँगा इस वीडियो में जाते जाते, first unfiltered streams, fake होती है या bought behavior वाली होती है, तो इस definition में साफ साफ शब्दों में लिखा है, कि looping a song repeatedly would result in दो streams getting filtered, और obviously, अवाम ने divine के record को break करने के लिए song को loop पर सुना होगा, और ये screenshot viral हो रहा है, जिसमें 850 के streams दिखाई दे रही है, तो ये looping को बिना count किये है, ये filtered streams है, also ये updated भी नहीं है, looping streams count नहीं होती है, hope you all understand, also अवाम की तरफ से allegation ही आया, कि Amiway के Indian hip hop cypher पर 2 million views हो और इन allegation से Amiway का ही नाम खराब हो रहा है, कि ये बंदे allegation लगाने आ गए, अभी ने music का Spotify कैसे work करता है, इसका basic knowledge भी नहीं है, फिर Amiway इनके लिए appreciation story पोस्ट करते हैं, सच पता लगने के बाद इसे कुछ time में remove भी करतेते हैं, मतलब ऐसे दोस्तों से fans से तो दुश्मन बले, also जो भी ये fake streams का कह रहा है, तो फिर से बता दूँ, इसमें बहुत ज़्यादा high level का risk है, because ऐसा कोई system launch ही नहीं किया Spotify ने, कि इतना cash तो इतने streams मिल जाएंगे, अगर ऐसा होता तो बाचने इंडिया का number one, artist होता, if you know, you know, आगए होंगा Amiway के fans नहीं, Krishna के haters मुझे गा आप लोग तो 20 मिलियन हो, तो क्यों सिर्फ 2.9 मिलियन लिसनर्स हैं, ट्वेक एलिगेशन लगाने की चगें, इंडिया ही पॉप साइफर को स्क्रीम करो, Amiway भाई भी यही कहते होंगे, किसी की भी साइड लेना नहीं चाहता था, बट सिर्फ कुछ कृष्णा haters, जिनका का हैं सिर्फ टॉक्सिसिटी फैलाना, उन्हें रिप्लाई देना ज़रूरी था, हिप आप एंड टॉक्सिसिटी मत फैलाओ, ट्रैक्स इंजोए करो, कॉंटेंट इंजोए करो, खुश रहो, अपना ध्यान रखो, पीस आउट